वेलकम तो फिजिक्स युनिवर्स तो टोड़े आवर टॉपिक इस स्टैंडर 12 चैप्टर 1 1.7 फोर्सेज बिट्विन मल्टिपल चार्जिस तो अर्लियल वी टॉक अबाऊट कुलम्स लॉव ओके, कुलम्स लॉव अल्वेज एक कपल के बीच में ही लग सकता है जैसे कि हस्बंड वाइफ एक कपल होती है एक पैर होता है वैसे ही जो कुलम्स फोर्स है वो दो चार्जिस के बीच ही लग सकता है अगर हम लोग थर्ड चार्जिस उन दोनों के बीच अगर लाएंगे तो दो जो चार्जिस हमने लिए अगर उसका फोर्स में फाइंड करूँगा तो थर्ड चार्ज उसका जो फोर्स रहेगा वो अनफेक्टेड रहेगा तो here we talk about more than two charges अगर दो से ज्यादा charges हुए तो forces में क्या difference होगा नहीं होगा इसकी हम लोग आज बात करने वाल है तो first of all we take three charges let us we take Q1, Q2 and Q3 बत जो कुलम law है that is always between only two charges clear तो first suppose we talk about Q2 and Q1 clear now Q2 and Q1 here we talk about repulsive force so repulsion में क्या होगा कि जो force लगेगा वो outward लगेगा तो force between two and one is F12 that means the vector F12 means force on one by two clear okay similarly अगर हम लोग one and three की बात करेंगे जब हम लोग one and three की बात करें तो one and three की बात करें तो one and three की बीच में two कुछ काम नहीं कर पाएगा क्योंकि हमें दो पैर में ही लेना है clear तो Q1 and Q2 let's talk about Q1 and Q2 तो force here also repulsive force that's why force F13 is outward so vector F13 means force on one by three clear यहां पर हम लोग क्या कर रहे है कि जितने भी charges है उन सब के कारण जो force है वो on Q1 ही find करना है तो total force हमें find करना है अगर कि Q1 charge पर बाकी charges के कारण total कितना force लग रहा है वो हमें यहां पर find करना है तो हमें 2-2 की pair बनानी है उन सब के पहले force find करना है और फिर सब का summation इससे हमें पूरा Q1 के उपर जितना भी force लग रहा है जैसे कि vector F1 वो हमें मिल जाएगा तो यह जो एक principle है उसको हम लोग बोलेंगे superposition principle of superposition यहां पर हमने किया किया 2-2 की pair बनाई और फिर summation किया तो यह principle of superposition कहलाएगा clear तो अगर हम लोग बात करेगी कि चलो पहले force लग रहा है F12 हम हमें यहां पे सिर्फ Q1 charges पे जितने सारे force लग रहे उसी की बात करनी है तो always 1 पहले आएगा उसके बाद में 2 आएगा force on 1 by 2 तो earlier we discuss about this formula 1 upon 4 pi epsilon 0 q1 q2 upon r12 square और एक unit vector भी आएगा क्योंकि left hand side vector quantity है इसलिए right hand side भी vector quantity आनी चाहिए इसलिए हमने यहां पे unit vector लिखा r12 hat clear अब हमें force जो charge 1 है Q1 charge उस पे Q3 charge के कारण जो force लगेगा उसके बारे में बात करनी है तो now vector f13 force on 1 by 3 similar is equal to 1 upon 4 pi epsilon 0 q1 q3 upon r13 square यह सारी बाते हुई scalar की अब vector form में आ गया unit vector r13 hat clear okay now 2 force तो हमने find कर दिये की force on 1 by 2 force on 1 by 3 यह दोनों force की बात हो गई clear अब superposition principle तो उसमें हमें क्या करना है दोनों का summation कर देना है तो दोनों का sum किया और जो total force मिला that is vector f1 total force on q1 charge clear okay यह तो बात हमने की सिर्फ 3 charges अगर होगे हमारे पास तो की हमारे पास suppose के n number of charges are there और हमें find करना है कि चलो q1 पे total कितना force मिलेगा तो वैसे हमें दो-दो की pair बनानी है जैसे की कुलम्स लों में हमने पड़ा कि दो-दो की pair तो first of all q1 due to q2 then q1 due to q3 q1 due to q4 q1 up to qn तक जाना है तो ऐसे ही सारे दो-दो pair की force बना के हमें सबका summation कर देना है clear तो यहां पे vector f1 is equal to vector f12, vector f13, vector f1 up to n clear now इन सभी के अगर force formula लिखेंगे तो सब में common चीज है 1 upon 4pi epsilon 0 उसको common कर देते हैं similarly q1 भी common रहता है बट अभी के लिए वह लिख लेंगे तो q1 q2 upon r12 square r12 hat similarly 4 3 similarly up to n तक जाना है अब इन सब में अगर हम लोग देखते हैं तो sequences are same suppose के q1 भी as it is है 1 upon 4pi epsilon 0 भी as it is है यहाँ पर q2 यह q3 और यहाँ पर qn इतना changes होगा और in denominator यहाँ पर 12 यहाँ पर 13 यहाँ पर 1n similarly यहाँ पर unit vectors भी change हो रहे तो सब में एक ही तरीके का change है तो हम उसको short में भी लिख सकते है कि q1 common clear q1 common 1 upon 4pi epsilon 0 common sigma sigma means summation of all clear तो qi वो भी a common term है r1i hat upon r1i square तो i कहाँ से start हुआ तो यहाँ पर it is return q2 से start हुआ फिर q3 फिर qn clear तो वो term change हो रही है तो i is equal to 2 to up to n तक जाना है तो ऐसे हमने क्या किया यह जो formula पूरी जो बड़ी-बड़ी formula हमने लिखिया उसको short form में लिख लिया clear okay thank you